नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्ते। या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जयकारा शेरा वाली दा, सचिया जोता वाली माता तेरी सदा ही जय। हे माँ भगवती, सबकी रक्षा करो, सबका कल-, सबका कल्याण। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, नवरात्रों के पावन पर्व पर अद्भुत विषय को लेकर आपके सामने हूं कि भोग बदलेगा आपका भाग्य, भोग बदलेगा आपका भाग्य। समय नहीं लूंगा, ज्यादा टाइम भी नहीं चाहता हूं क्योंकि आपके पास भी टाइम नहीं और मेरे पास भी नहीं टाइम है। नवरात्रों की तैयारी मैं भी कर रहा हूं और ये नौ दिन माई को मनाने में मैं भी लगूं और आप भी लगिए, लेकिन ध्यान रखिएगा, राष्ट्र बड़ा कोई नहीं है मेरे साथ। और इस राष्ट्र का सबसे अद्भुत मूल मंत्र है कि यत्र नारीस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देव, नारी का सम्मान करो। जिस घर में नारी की पूजा होती है ना, मां भगवती का वास वहां रहता है। यत्र नारीस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता। राष्ट्र निवेदन कि राष्ट्र को सुरक्षित समृद्धिशील बनाना चाहते हो तो मातृशक्ति का सम्मान करो, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। नौ दिन, नौ नवरात्रे, नौ देवियां और नौ भोग बदलेगा आपका भाग्य। छब्बीस सितंबर 2022 प्रतिपदा, नवरात्र का पहला दिन और मां शैलपुत्री का दिन। आज मां को लाल रंग के वस्त्र धारण करवाना, रंगों का अपना महत्व है, भोग का अपना महत्व है। ये रंग और ये भोग जीवन में आपका खुशियों का रंग भर देंगे भाई, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो पहला नवरात्रा मां शैलपुत्री का नवरात्र, आज मां को लाल रंग के वस्त्र धारण कराइए, मां को लाल रंग की चुनरी ओढ़ाइए और आप भी लाल रंग के वस्त्र धारण करके श्रद्धापूर्वक मां का पंचोपचार पूजन करिए, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करिए। आज पूजा के बाद मां को भोग लगाना है। शुद्ध मिट्टी का पात्र लीजिए या चांदी का पात्र लीजिए, मिट्टी का पात्र सबसे शुद्ध माना गया है। मां शैलपुत्री को गोघृत का भोग लगता है पहले दिन, नवरात्र के पहले दिन। नित्य कर्म स्नान उपरांत मां भगवती के श्री विग्रह का जल गंगा जल पंचामृत से पूजन करें, पंचोपचार पूजन करें और आप सामर्थ्य षोडशोपचार पूजन करें। मिट्टी के पात्र में श्रद्धापूर्वक गोघृत का भोग लगता है। मां को घी का भोग लगाए और तत्पश्चात ये जो भोग आपने लगाया है, ये घी का पात्र किसी गरीब निर्धन ऐसे व्यक्ति को दान में जो वास्तव में गरीब है, आपकी संपूर्ण मन अभिलाषाओं की पूर्ति होगी। ध्यान रखिएगा, आज आप स्वयं भी लाल वस्त्र पहने और माँ को भी लाल वस्त्र धारण करेगा, बड़ा शुभ रहेगा आपके लिए। नमो नारायण। 27 सितंबर 2022 नवरात्रों का दूसरा दिन, यानी माँ ब्रह्मचारिणी का दिन। तो माँ ब्रह्मचारिणी का भोग बदलेगा आपका भाग्य। दूसरे दिन नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक माँ ब्रह्मचारिणी का पूजन के दौरान आप माई को हल्के ऑरेंज रंग के कलर के कपड़े पहनाई और आप भी अपने शरीर पे हल्का ऑरेंज रंग का कलर रखें तो सोने में सुहारेगा। माई को ऑरेंज रंग की चुनरी भेंट करना बड़ा शुभ रहेगा। और आज के दिन नित्य कर्म स्नान उपरांत माँ भगवती का श्रद्धापूर्वक पूजन करिएगा। चरणों में पंचामृत, मिश्री और शक्कर का भोग लगाना अति उत्तम माना गया है। जब आप भोग लगा दें तो आज के दिन श्रद्धानुसार शक्कर चींटियों को भोजन के रूप में जरूर दे और गरीब, निर्धन, जरूरतमंद, सदाचारी व्यक्ति को शक्कर का दान देने से दुख दारिद्र्य का विनाश होगा और सुख और सौभाग्य की प्राप्ति होगी। संतान को शिक्षा में सफलता नहीं मिल रही हो या आप बहुत अच्छी पढ़ाई करें लेकिन मेहनत के अनुरूप शिक्षा में सफलता नहीं मिल रही हो, तो आज से ये नियम लागू कर दे और छह महीना हर रोज सुबह सूर्योदय के आसपास श्रद्धा अनुसार शक्कर चींटियों को डाल देना, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। तो दूसरे नवरात्र को माँ भगवती को शक्कर मिश्री का भोग लगाना बड़ा शुभ रहेगा। तीसरे नवरात्र की बात करें, यानी 28 सितंबर 2022 नवरात्रों का तीसरा दिन, प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक आप श्वेत रंग के कपड़े धारण करें और माई को श्वेत रंग की चुनरी ओढ़ाएं। नवरात्र के तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की श्रद्धापूर्वक पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षता अर्पित करें। शुद्ध पात्र में आज मां को दूध का भोग लगाया जाएगा। और यदि आपका कर्जा पीछा नहीं छोड़ रहा है, आपको कर्जे से मुक्ति नहीं मिल रही है, तो नवरात्रि के तीसरे दिन से ये उपाय प्रारंभ कर, जब तक वापस नवरात्रि नहीं आए, हर रोज श्रद्धानुसार दूध किसी गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को दान में दे देना, जो बहुत गरीब हो, निर्धन हो, बेसहारा हो। दुखों से छुटकारा मिलेगा और कर्जे से मुक्ति मिलेगी। नवरात्र के तीसरे दिन मां को दूध का भोग लगाया जाता है। नमो नारायण, नमो नारायण। चौथा नवरात्र यानी 29 सितंबर 2022 का दिन, मां कुष्मांडा का दिन। आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत मां को लाल रंग के वस्त्र धारण कराई, मां, मां को हरे रंग की चुनरी भेंट करिएगा।
और आप भी अपने शरीर पे कोई ना कोई हरा वस्त्र आज जरूर रखें। यदि आपको प्रयासों के बावजूद भी मनोनुकूल सफलता नहीं मिली हो तो ये पूजा नवरात्र के चौथे दिन होती है। आज श्रद्धापूर्वक नित्य स्नान उपरांत मां कुष्मांडा का पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें। और आज मां को मालपुए का भोग लगता है। श्रद्धापूर्वक मां को मालपुए का भोग लगाइए और श्रद्धा अनुसार 9, 11, 21 कन्याओं को मालपुए का भोजन कराने के बाद हरी वस्तुओं का दान दक्षिणा के सहित देने से जीवन का दुर्भाग्य मिटेगा और जीवन में खुशी होगी। और व्यापारियों को यह पूजा जरूर करना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना चाहिए। नमो नारायण। और बात करते हैं पांचवें नवरात्र। पांचवा नवरात्रा मां स्कंद माता, और मां स्कंद माता का भोग बदलेगा आपका भाग्य, संपूर्ण विघ्न बाधाओं से छुटकारा मिलेगा। 30 सितंबर 2022 पांचवा नवरात्रा प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नान उपरांत सर्वप्रथम मां को हल्के पीले कलर के कपड़े पहनाइए। मां को हल पीले रंग की चुनरी भेंट करिएगा। अपने शरीर पर भी आप पीले रंग के वस्त्र धारण करना बड़ा शुभ रहेगा। प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक मां स्कंद माता का पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें। और आज मां को केले का भोग लगे, पके हुए केले, पीले केले का भोग लगेगा। मां को केले के भोग लगाने के बाद श्रद्धानुसार केले या अपने वजन के बराबर केले गरीब निर्धन कंजकों में बांट दीजिए या गायों को खिला दीजिएगा। कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, स्वास्थ्य, रोजगार संबंधी कैसी भी बाधा होगी उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। ध्यान रखिएगा, नवरात्र के पांचवें दिन मां को केले का भोग लगता है, पके हुए केलों का। नमो नारायण। और बात करते हैं छठे नवरात्र की, यानी मां कात्यायनी का नवरात्रा। और मां कात्यायनी का भोग जीवन की हर सुख समृद्धि आपको देगा। 1 अक्टूबर 2022 छठा नवरात्रा रात के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत सर्वप्रथम हल्के सफेद रंग के कपड़े आप खुद भी धारण करें और माई को मखमली सफेद रंग की चुन्नी भेंट करें। मां कात्यायनी का भोग पारिवारिक सुख समृद्धि सौभाग्य में वृद्धि करेगा। और ये पूजन नवरात्र के छठे दिन करते हैं। मां का पंचोपचार पूजन करने के उपरांत मिट्टी के पात्र में 800 ग्राम या श्रद्धानुसार शहद मधु का भोग, आज मां को शहद यानी मधु का भोग लगेगा। और भोग के बाद श्रद्धानुसार शहद किसी सुहागन स्त्री को, गरीब स्त्री को दान में दे देते हैं, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। ये अद्भुत है आपके लिए, करके देखिएगा, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिल जाएगा। नमो नारायण। बात करते हैं सातवें नवरात्र, यानी 2 अक्टूबर 2022 को नवरात्र का सातवां दिन, यानी मां काल रात्रि का दिन।
और आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सर्वप्रथम माई को हल्के नीले रंग की चुनरी भेंट करिएगा और आप अपने शरीर पर काले रंग के कपड़े धारण करेंगे तो बड़ा शुभ रहेगा। माँ कालरात्रि का भोग शनिदेव को प्रसन्न करेगा। शनिदेव आप पर कृपा करें। माँ कालरात्रि की पूजा करने से शनिदेव मेहरबान होते हैं। तो सातवें नवरात्र को श्रद्धापूर्वक माँ कालरात्रि का धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित पंचोपचार पूजन करें और आज माँ को मिट्टी के पात्र में श्रद्धानुसार गुड़ रखिए। गुड़ का नैवेद्य का भोग लगेगा। गुड़, गुड़ के नैवेद्य का भोग लगाना है और भोग के उपरांत श्रद्धानुसार या वजन के बराबर या वजन से दुगना या वजन से पांच गुना गुड़ किसी गौशाला में दान देना बड़ा शुभ रहेगा। शनिदेव की कृपा होगी, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। तो सातवें नवरात्र को माँ कालरात्रि को गुड़ का भोग का नैवेद्य चढ़ता है। नमनन। और बात करते हैं आठवें नवरात्र की। आठवां नवरात्रा माँ भगवती महागौरी का नवरात्रा है और ये 3 अक्टूबर 2022 के दिन रहेगा माँ गौरी का नवरात्र। तो प्रातःकाल 3 अक्टूबर 2022 के दिन नित्य क्रम में स्नान उपरांत सर्वप्रथम हल्के पिंक रंग के कपड़े आप धारण करें और आज माई को हल्के गुलाबी रंग की चुनरी भेंट करिएगा। माँ गौरी गौरी का भोग दाम्पत्य सुख, संतान की शादी संबंधी परेशानी और पारिवारिक सुख की प्राप्ति कराती। जो भी जीवन में विवाह को लेकर कोई परेशानी है उससे छुटकारा मिलेगा। घर में सुख और समृद्धि रहेगी, बरकत रहेगी, बचत रहेगी। आठवें नवरात्रा माँ गौरी का पूजन श्रद्धापूर्वक पंचोपचार पूजन करने के उपरांत आज माँ को नारियल का भोग लगेगा। जो नारियल की गिरी होती है ना, माई को नारियल की गिरी का भोग लगाएगा। और पूजन के उपरांत श्रद्धानुसार नारियल गिरी सदाचारी ब्राह्मण को दान दीजिए। जो व्यक्ति आठवें नवरात्र में नारियल का भोग लगाकर लोगों को नारियल की गिरी बांटता है प्रसाद के रूप में, उसके पास किसी तरह का कष्ट नहीं रहता है। आठवें नवरात्र को नारियल की गिरी का भोग लगेगा, लगा के देखेगा, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिल जाएगा। नमन। और बात करते हैं नौवां नवरात्रा यानी माँ सिद्धात्री का नवरात्रा। 4 अक्टूबर 2022 नवरात्रा का नौवां दिन माँ सिद्धात्री का दिन। और आज प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नान उपरांत माई को पर्पल रंग की जामुनी, हल्का जामुनी रंग की पर्पल रंग की चुन्नी भेंट करिएगा। श्रद्धापूर्वक माँ का पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत भेंट करें। नौवां नवरात्रा है, कंज के पूजन होगी। आज श्रद्धापूर्वक लावे, धान का जो लावा होता है ना उसका भोग लगाते हैं। और इसके साथ साथ क्योंकि नौवां दिन है, पूजन के बाद माँ को खीर, पूड़ी, हलवा और चने का भोग लगाया जाता है। और भोग के बाद श्रद्धानुसार धान का लावा दक्षिणा सहित ब्राह्मण को दान में दीजिए और कंजकों को भोजन कराने के बाद श्रद्धानुसार वस्त्र और दक्षिणा का दान भी दीजिए, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। तो ये नौ नवरात्रे, नौ माई के भोग बदलेंगे आपके भाग्य को। मित्रों और साथियों, भोग बदलेगा भाग्य, ये मेरा अनुभव है। आप करके देखिएगा, आपके जीवन में भी माँ कृपा करेगी और आपका जीवन खुशियों से भरा रहेगा। पुनः निवेदन, मेरा अनुभव लादने का कोई स्वभाव नहीं, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आप ही का है। कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। माँ के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि DaatiMaharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है DaatiMaharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है। साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए, और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें दाती महाराज के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि दाती महाराज के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।